नमस्कार दोस्तों तुछ लिए आज की इस क्लास में बात करेंगे हम लोग एक बहुत ही मरत्पूर्ण टॉपिक की बारी में यह आपका टॉपिक है यूनिवर्सल बेसिक इंकम से संब्दित आपने देखा होगा कि लोकसभा चुनाओ जब आपके हुए तब भी यह सब्द चर्चा में रहता तो देखेंगे कि आखिर फिर से चर्चा में क्यों है एक इसकी बेश्ट भूम ही देखेंगे और देखेंगे यूनिवर्सल बेसिक इंकम है क्या कि क्या है एमर्जनसी बेसिक इंकम इस पर भी चर्चा करेंगे बारत में बेसिक इंकम की आवधार्णा की क्यों है आके उसे भी देखेंगे उनीवर्सल बेसिक इंकम के लाब क्या है हमारे समनी उन्हें भी देखेंगे हमारी लिए चुनोतियां क्या है इसमें उस पर भी बात करेंगे और रोक्नें मौन भी तर्क को टे रहा है उसे भी पिकार की आर्तिक गतिविदियां ठपर हैं। ऐसे में भालती अर्दुवस्ता पर आर्तिक मंदी का खत्रा मड़रा रहा है। देश में ब्यापक प्रमाने परोजगार समाथ हो गए। इस संकट की घड़ी में स्वास्त के साथ ही लोगों की अजीब का भी खत्रे में। इस सम या फिर बड़े प्रमाने पर छटनी कर रही है। एक बात आप लोग हम इसा याद रखिए। सरकार ने अब लोगडाउन खोलने की सिथी में हैं। तो आप समझ जाए कि अब सरकार इंसानों से जानदा अपनी अर्दुवस्तागू महत्त दे रही है। एक कड़वा सच है आप साय सुनने में आपको दिख्केत आ रही है। क्योंकि आप देख रहे हैं डेली की केस बढ़ते ही जा रहे हैं। कल 8700 की परी पहुंच चुके थे डेली मतलब 24 गंटे में। तो केसों में कोई कमी नहीं आ रही है। केस बराबर बढ़ रहे हैं। लेकिन आप सरकार इस बेहाल में छोड़ दिया। तो यह क्या करना है आपको भी आप अपनी और अपने परिवार की। या परिवार से कहने का मतलब यह है कि अगर आपको कोरोना पोजेटिव होता है। चलिए मुझे कोरोना पोजेटिव होता है। मैं परिवार में जाता हूं। तो मैं तो अप्या करके अपना मतलब सेटी खुद रखिए और आप भी जानते हैं सरकार कितना साथ देती है अगर सरकार इतनी ही साथ देती होती तो 1947 से जब से देश आ जा दुगा तब से गरीओं कि दोहाई देते रहते हैं कि अभी तक हटी है इसलिए जाना किसी पर निर्भर मत रहिए अपने आप पर पूरा डेपेंड रहिए और अपने शेप्टी खुद रखिए क्योंकि आप देख रहे हैं कि हर देश में तो कोरोना की मरीजों की संक्या गट रही है लगबर लगबर लेकिन हमारा देश आप बढ़ता जा रहा है और अभी कल ही रेपोर्ट पढ़ रहा था कहीं कि अब तो ग्रामीट छेत्रों में भी देखने को मिल रहा है तो आप आप भी समझते हैं इस बात को तो अपनी सेब्टी रखिए और थोड़ा कम अभी बंद कर दिये भूमना वैसे भी अभी आपको जरूरत किया है और आप सोचते हैं कि जब बड़ी लोगों को फरक पढ़ने लगा है तो उनका क्या हुआ होगा जो डेली का कमाती थे डेली का क्रेश करते थे जैसे आके यह रिक्सा वाले हो गए रेडी वाले हो गए इनका क्या हाल होगा होगा और सरकार इतनी मदद नहीं किया देखिए अब पांस सो हजार रुपे में कुछ नहीं होता है इस समय आप भी जानते हो तो उनका वह बुरा हाल हुआ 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 है अगर सरकार इतनी दुम्हारे पक्ष में होती तो एक स्वस्ती से दो सो के करीवा आपके गरी मारे गए मल्दूर कमी ना मारे जाते हैं समझ स सकते हैं लो इस बेकार की विसंफ परिश्तिती में सरकार के समक्ष स्वास्त को प्रात्मित्ता देती हुए आर्थिक गतिविदियों को बना रखने की चुनोती है ऐसे में कई अर्थसास्तियों ने लोगों के आर्थिक संबेवार को प्रोसाहित करने के लिए सरकार को यूनिवर्सल बेसिक इंकम की यह उजना पर विचार करने का सुझाओ दिया वो अर्थमार में बैसे भी हमारी कोविद-19 के कार है बेसिक के कई देशों में इमर्जेंसी बेसिक इंकम या फिर यूनिवर्सल बेसिक इंकम को सुरूं किया गया जापान ने पितेग बेक्ति को एक लाग एन देने का नेड़े किया है तो वहीं कनाडा ने पितेग बेक्ति को पचीस सो डॉलर पिती माय देने का नेड़े किया लेकिन आपने देखा है आपके देश में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ अभी जरूरत थी डारेक्ट बेनेविट रांस पर की यानि कि अभी वहीं बेक्ति को डारेक्ट पैसे की जरूरत थी यह उजनाओं की जरूरत नहीं थी नहीं सब्सक्राइड की जरूरत थी अभी ती हम जो नगत मिल जाता उस सी खर्च चल जाता क्योंकि आपने देखा हुआ कि हमारी जो भी घर की इंकम थी हेज चुकी है कि तुसम अभ़ सकते हैं अब आपरों यह मतलब एक सच्चा ही होती है कड़वा सच होता है और आंसर आइटिंग वोसे answer writing में आपको बिल्कुल भी नहीं लिखना है आप कुछ देखिएगा दो महीने होने जा रहे हैं lockdown पे हो चुके हैं दो महीने आपने किसी मंत्री को रोड पर देखा है किसी विधायक को देखा है नहीं न सौनू सूद की तरह किसी को देखा है एक इंसान अगर इतने मजदूरों को घर भेज सकता है इतनी मदद कर सकता है तो विधायक MP, MLA और जितने भी राज्य सवासदसों फिर लोग सवासदसों अगर ये सम मिलकर करते तो क्या कर सकते थे एक भी गरीब ना मरता मेरा भरोसा है और एक बात अगर आप खुछ जानते हैं कि कभी-कभी ओवर इस्मार्ट गिरी धरी की धरी रह जाती है और हम फैल हो जाते हैं ये अपनी जिद्निगी में भी रहता है तो यही हुगा इस बार आप सोचिए कि जब हमारे देश में इतना कोरोना नहीं फैला हुआ था अगर उस समय इन मजदूरों को निकल दिया जाता तो साइध इतना किस ना बढ़ता समझ सकते हैं आप लोग क्योंकि उस समय सब के पास नहीं पहुँचाता कोरोना तो जिस तرह अभी निकाल रहे हैं उस तरह उसी दिन निकाल दिया जाता तो ना तो इसतने मजदूर मरते और ना ही तनी परेशानिया जिलने पड़ती लेकिन वही है कि कुछ जाना ही समझदारी कभी भारी पड़ जाती है तो यही हुआ इस बार पितेग बैक्ती को जीवन यापन के लिए नियुंतम आय की गारंटी मिली चलिए यह कोई नया विचार नहीं है थॉमस मूर नाम के एक अमेरिकी करांटी कारी दार्सनिक ने हर किसी के लिए एक समान आय की मांग की थी वह चाहते थे कि एक ऐसा राष्टी एकोस को जिसके माद्यम से हर वायस को एक निश्चित राथी का भुकतान किया जा वह अटेंड रसेल ने सोशल केडिट आंदोलन चलाया जिसमें सब के लिए एक निश्चित आय की बात की गई भारत में अधावधार्णा चर्चा में से लिए रही कियों की बर्स 2016-2017 के भारत के आर्थिक सर्वेक्षण में यूवी आई को एक अध्याय की रूमें सामिल कर इसके बिवित पक्षों पर चर्चा की गई गई गौरत लवें की आर्थिक सर्वेक्षण में यूवी आई योजना को गरीब भी कम करने के लिए एक संभावित विकल बताया गया यूनिवर्सल बेसिक इकम हो आखिर है क्या ही यूनिवर्सल बेसिक इंकम कर देश के पिदेक नागरिकश्प दिया जाने वाला एक आवदिक बिनसे कiki नगत हथांत इसके लिए व्यक्ति के सामाजिक या फिर आर्थिक स्थिती पर विचार नहीं या जाता है, यूनिवर्सल बेसिक इंकम आउधारणा की दो विसेश्टा है, यूबी आई अपनी प्रक्किती में सार्पोमिक है, अर्थात यह लक्षित नहीं है, या बिना सरत नगट रास्पर है, इसमें कोई सरत की जरूरत नहीं पड़ती है, अर्थात किसी भी व् पात्थ होने के लिए बेरोजगारी की स्थिति या सामाजे कार्थिक पहचान को सावित करने की आवसकता नहीं होती है, या आरक्षण की तरह नहीं है, या फिर आपको जो खात द्यान मिलता है, कि आप गरीबी में हैं, फिर आप अती पिछडा चित बर्ग में हैं, इससे में कोई मतलब नहीं है, ये सब के लिए बराबर है, यूबी आई एक नियुनतम आदात भूद आए की गारंटी है, जो पितेक नागरिक को बिना किसी नियुनतम आरता के अजीपका के लिए हर्माय सरकार द्वारा दी जाएगी, इसके लिए ब्यक्ति को केवल भारत का ना सावेजों, उस सब कुन सभी के लिए हैं जो भारत में भारत के नागरिक हैं, अब बात करते हैं क्या है इमर्जेंसी बेसिक इंकम, एक निर्धारी समय तक देश के पितेक नागरिक को दिया जाने बाला बिना सर्थ नगत हस्तां तरने, इसके लिए ब्यक्ति के सामाजी त कि आपके देश में एसी ये क्यों जनलाना, जिसके तहर सभी ब्यक्तियों को जो भी भारत का नागरिक हैं, उन सभी को एक सीमे मतलब निश्चित धनासी दी जाना, दी जाएगी, उसके लिए ना आपकी कोई पात्ता हुई, ना इसके लिए आपको कोई गरीवी रेखा का, कार दिखाना होगा, फिर चाहिए आप पिछडावार क्यों, सबके लिए दिया जाएगा, किसी से कोई भी भाव नहीं किया जाएगा, अगर दसजार OVC को मिल लाएं, सबके बस बहारत का नागरिक होना चाहिए, और इमर्चंसी बेसिक इंकम का सीधा सा मतलब है, कि जैसे आपके यहाँ, दो महीने असर है, इसका कुरोना का, दो से चार महीने असर रहता है, तो इन चार महीने के लिए इमर्चंसी बेसिक इंकम दी जाएगी, बर जब नॉर्मल इस्थिति हो जाएगी, तो इसे हटा दिया जाएगा, ठीज़े, इसके लिए व्यक्ति के सामाजिक या फिर आर्थिक इस्थिति पर बिचार नहीं किया जाएगा, इसमें भी किसी की आर्थिक या फिर सामाजिक इस्थिति पर कोई बिचार नहीं किया जाएगा, यानि कि जिस तरह से आरक्षंड लागू होता है, उस तरह से लागू नहीं होगी, ठीक है, यह सब के लिए ब तब सरकार हाला सामान होने के बाद इमर्जनसी बेसिक इंकम देना बंद कर देता है। बरतमार में बैसिक महामारी कोविद-19 यानि की कोरोना वाइरस के कारण बैसिक कई देशों में इमर्जनसी बैसिक इंकम की अउधारना को अपनाए गया। अब सोचिए कि विक्सित देश अगर इस तरह की उजिनाव को अपना रहे हैं तो हमें तो फहले अपना लेना चाहिए था। क्योंकि हमारे यहां इस्तिती सबसे खराब है वो विक्सित देश हैं। अभी हम लोग NCEIT पढ़ रहे थे तो आपने वहां पढ़ा होगा कि जो वहां कार नहीं है जिनके पास उन्हें गरीब माना जाता है। जिनकी औखार कार खरीदने की नहीं है। और हमारे यहां जिसके पास चत नहीं है उसे गरीब माना जाता है। जो अपना दिन का खर्च नहीं चला पाता है महिने का परिवार का यानि की जीवन नहीं चला पाता है। पालन पोसर्ड नहीं कर पाता है वो गरीब होते हैं तो समझ सकते हैं यहां जिनके पास कार नहीं है वो गरीब है और हमारे यह खाने के लिए खाना नहीं है वो गरीब कहलाता है तो इस्तिति आप लोग समझ सकते हैं तो भारत में पहले भी जरूरी था, सबसे पहले, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो लोग डेलीर एक सा चलाते थे, ठेला लगाते थे, उनका क्या हाल हुआ हुआ, आप लोग भासट दे सकते हैं, ऐसी कूलर पंक्रे में बैठका, लेकिन कभी उनको उनकी जगे अपने आप कुरा करिएगा, ठीक है, तब सोचा करिएगा, क्योंकि मैंने देखा है, कि कई लोग होते हैं महानात्माई, जिने कुछ लेना देना तो रहता नहीं, तो वो कमेंटर वोक्स में लिखते रहते हैं, कई जगे मैंने देखा है, लिखा, कि वो गरी मर रहे हैं, तो अपनी मरना तुम्हें भी है, मरना मुझे भी है, यहाँ मरने बाली बात नहीं, बात यह कि किस तरह मर रहे हैं, भूख कोई बीमारी नहीं है, इसे ठीक किया जा सकता है, चलिए कोरोना एक बीमारी है, यानी कि वायरस है, इसे ठीक करना पॉसिवल नहीं अभी, ठीक, लेकिन भूख अगर रोटी दे दी जाए तो वो बच सकते हैं कि नीवसक्त उन्हें घर पहुचा गिए जाए तो वो बच सकते हैं या नीवसक्त तो यहां option है हमारे लिए पास तो इतना भासर मर्द दिया करेगा पता है मुझे कि ज्ञान सबके पास बरा हुआ है कोई ज्ञान से कमजूर नहीं है यह समय की सबसे बड़ी problem क्या है इंसान की वो इस गलत फैमी में मलते वक्त तक जीता रहता है कि उससे समझदार व्यक्ती कोई दूसरा नहीं है मैं बता रहा हूं ना कि यह समझदारी कभी-कभी मजाग बनकर रह जाती है कोई काम की नहीं रहती है क्या उखड़ लोगे तुम अगर तुम बोल रहे होगे वो गरीम मर रहे हैं वो अपने कर्मों की बज़ा से मर रहे है ना तो यह धरती हमारे बाप की कोई इस्थाई ज पुड़ा बात करते हैं भारत में बेसिक इंकम की अवधाना आवसक आकिल क्यों है विदित्या की मत्पिदेश में ऐसी एक युजना को सुरू किया गया था जिसमें पाइलिट प्रोजेक्ट के तहक मत्पिदेश के आठ गाउं में 6,000 से जाना लोगों को मासिक गुगतान किया गया इसका परड़ाम सकारात्मक रहा अधिकांस गरामीन उन्हें उस पैसे का उप्यों घरेली सुगता बढ़ाने जैसे सोचाले दीवार्चत में किया ताकि मलेरिया के खिलाब सावधानी बर्थ नहीं जा सके अनुसुचित जाती और जंजाती के परिवारों में यह दोनों की इस्तिती बेदं बैदर हुई अता हम कह सकते हैं कि वेलिविसे कंपा यह विचार एक उत्तम पहल ए क्या है अच्छा अच्छी पहले आप समस्या के है, पैसा ही तो समस्या है गरीबों की, अगर उन्हें के पास पैसा काफीर है, तो वो अपने स्वास्त का ख्याल रख सकते हैं, अपने बच्चों को पढ़ा भी सकते हैं, और अच्छी जिन्दगी जी सकते हैं, स्वक्षदा भी रख सकते हैं अपने पास, गरी पैसे की ही सोटी ही यानि की पैसे की कमी थी तभी तो वो दिल्ली पंपई गहे थे वहना आप सोची कौन अपना घर छोड़ना चाहेगा और मैं एक देखता हूँ एक जो भासट देते हैं ना कि वो गरीवों के बारे में उल्टा सीधा बोलते रहते हैं एक कोई माबाप नहीं देगा एक भासट उनके जो नए सुपत रहते हैं जैनोंने कभी गरीवी देखी ही नहीं जैने महीने के पैसा आप एड़माज में मिल जाते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता है कि यह प्रूप्या आता कहां से कमाना के से बढ़ता है वहीं पैस्वोग सोशल मीडिया पर इस तरह भासट पेलती रहते हैं क्या बोलें यार्थू लोग इंसान होई अब कम से कम इस इस्तिती में तो कम से अपना मुह बंद करके र रोल्टा सीधा बोलूं तो बुरा लगता है बैस्विक महमारी के दोरान बेसिक इंकम को पाइलट प्रोजेक्ट के लिए के जरिये बढ़ाना और दीरे दीरे सावधानी पुर्वक इसे अमल में लाना भारत में आदर्स कितीत हो रहा है क्योंकि इसके माद्यम से गाउ में लोगों के रहन सेन की स्तर को सुधारा जा सकता है उन्हें पेजल उपलवद कराया जा सकता है बच्चों के पोसण में सुधार भी लाया जा सकता है एक नेमित बेसिक इंकम से भूक और बीमारी से बिवेकपूर धंक से निपटने में मदद मिल सकती है बैसेक इंकम बादसरम को कम करने में भी मददगार साबित हो सकती है इसके जरीय उत्पादक कारयों में बिद्धीगर के गाउं की तस्वीर बदली जा सकती है यह सत्विकास की दिशा में एक उलेक निये प्रियास होगा विद्ध है कि बेसेक इंकम की मदद से सामाजीक विसम्ता को भी कम किया जा सकता है जड़ी एक बाक में कहें तो बेसेक इंकम काया बिचार आया समानता आसमानता इसके 2 प्रबावों से भारत को मुक्त कर सकता है तो आप समझ सकते हैं जब एक खास पैसा आने लगेगा तो आरत्य किस्तिती भी उनपी सुधरीगी उनकी सुधरीगी क्योंकि आपने देछा हुआ कि जो आहा समानता है रहती है समाज में सामाज ये किस्तिति की विसमता तो वो इसी कारण तो रहती है बन्दा आप देखते हैं कि ये जंजाती के पास अगर पैसा है सब्सक्राइब अगर वो अधिकारी है तो कई मैंने देखा है बड़ी लोगों को उसके प्यारों में गिज़ते हुए तो मैं पैसे की खाई है यानि कि आर्थिक इस्तिति अगर उनकी सुधर जाती है तो तुम हाथ में लाने लगते हो आर्थिक इस्तिति खराब है तो आप उनसे हाथ नहीं मिलाते हो तो तुम पैसे की नजर से देखते हो उसकी इस्तिति को ठीक ना कि उसकी सामाजिक की वो जातपात को लेकर आपको सिर्फ मतलब रहता है उसकी आर्थी इस्तिति से चलते हैं हांगे हम लोग अभी आपने कल अगर आपके रेंट से जुड़े रही है हमिसा मैं यहीं कहता हूं आपने कल सुना होगा किसी ने डाल कर अभी जो पीएम फंड बना हुआ था कोरोना वाइजरस के लिए इसकी जानकारी मांगे तुद आपके पीएम ओओ ओपस ने सबने मना कर दिया पीएम पंड के बारे में जानकारी दे रहा हूं क्या बोला गया यह पबलिक अथोर्टी नहीं है पब्लिक का पैसा ले रहे हो फिर पब्लिक अथोर्टी नहीं है हसी नहीं आदियात को कि आप सरकारी उसमें डॉमेन यूच कर रहे हो सरकारी नाम यूच कर रहे हो फिर भी बोल रहे हो क्या कि ये पब्लिक अथोर्टी नहीं है आप से सोचिए कि मेरे बारे में अगर कुछ गलत नहीं है, कोई मेरे अंदर बुराई नहीं है, यानि कि मैं कुछ छुबाई नहीं रखा हुआ हूँ, मैं खुला हुआ आदमी हूँ, तो मुझे बताने में क्या हारज होगा, आप मेरा मोबाईल चेक कर सकते हैं, उसमें कुछ, मतलब ऐसा कुछ छुबाई नहीं है, कि मत के अंदर कुछ बुरा है तो सरकार सोचिए बनना मैं तो कहता हूं कि पूरा परिबार मेरा मुवाल चूए कोई भी लेकर देख लेना उसे क्या प्रोब्लम है तो सरकार आप सोचिए कि पीम फंट में कुछ कमीत हुए तब तो सरकार इस तरह का बक्तब दे रही है कि मुझे लगता है आज मुझे साथ कि यह प्रसनल है मेरा विव कि पीम फंट में देने से पैसा अगर सूनू सूथ की तरह बैक्तियों ने पैसा दिया होता तो साथ कुरोना वायरस से बेहतर निपना जा सकता था गरीगों की मदद की जा सकती थी और आप देखिए आंगे से कि ऐसा आदमी दढ़ेगा इस तरह का पैसा देने से मैं मौधी से कोई बुराई नहीं है मेरी ना वीजेपी ना किसी पार्टियों से मेरा कोई ले नहीं है हकीक्यात है आप सोचिए कि मतलब जंता पैसा दे रही है किसी ने सो रोपे दिये उसे में किसी ने 500 रोपे दिये कि अब बड़ी लोगों ने बड़ी से पैसे दी लेकिन फिर भी आप बोल रहे हैं कि वो पब्लिक अथर्टी नहीं है मतलब इसे देने में में कि कोई वो नहीं यार्टियों की द्वारा कि दोनों बाल रेजिक्ट करते गए है कि कुछ तो गपला लगता है ना तभी तो इ यूनीवर्सल बेसिक इंकम से लाब क्या है वो अरतमार में सरकार विभे ने सामाजी कल्याण ये उजनाओ की मात्यम से लोगों के कल्याण को सुनिश्चित करने का प्रयास कर रही है लेकिन अब सरकार उन्हें नगत पैसा देकर इस प्रिविर्थी को बदलना चाहती है त इससे देश में उत्पाधनकारी गद्धिविनियों को बड़ावा मिलेगा यहां डारेक्ट यानि की डारेक्ट बेनीफिट ट्रांसफर का मतलब यही था कि आप आप सोचिए कि आप उत्पातन कितना भी करते रही करते रहिएगा जब हमारे पास पैसा ही नहीं होगा तो ह कैसे करें देख़ों और आप सोचिए कि उनके पास पैसा आ रहा है महिने का 50,000 रुपया तो आप कितना भी प्रोडेक्शन कीजिए भूखपत होती रहेगी उसके क्योंकि डेमांड जितनी रहेगी उतना अच्छा रहता है तो अगर अभी आप लोग पैसा दे देते उसके आधन करना भी बंद कर देते हैं इस यह उजना को लागू करना आसान है क्योंकि इसमें लावार्ति को चिन्नित करना नहीं करना पड़ता है यानि कि इसलिए आसान ऐसे लागू करना क्योंकि भारत का जितनी भी नाग्रेक हैं सभी लिए यह उजना है इसमें आपको ना त सरकारी धन के अब वैश्टाचार को कम करेगी क्योंकि इसका कयानमर बहुत सरल है और पैसा सीधे लावार्तियों के खाते में भेजा जाएगा और आपके बास सीधा साफ जान सकते हैं कि अब आपके देश में अधिकतर लोगों के पास बैंक खाता हो चुका है आप चाहें तो डारेक्ट उनके ट्रांसफर करते हैं उनके खाते में इसमें बीच में किसी को लाने को बिदाय को पर चाहें आपका कोई अधिकारी हो या पिर सरपंच पंच जो भी रहते हैं उनकी ज़रूरत ही नहीं है बीच में तो कोई खाने बाला नहीं रहेगा तो डार सब्सक्राइब से नीचे पहुशता हूं राजीव गांदी अटल वियारी बाच पर बोलते रहे गए तो एक मौदी का दो तीन मुझे अच्छे काम लगते हैं वैसे मैं गलत नहीं मैं दे ये बुराही किसी की नहीं करता हूं जैसे स्वक्षिता अभियान हो गया था बहुत बढ़िया काम है जंधन खाता है वे भी कितना अच्छा काम है सबके बास खाता होना चाहिए मैं तो कहता हूं एक दसक पहले हो जाना चाहिए था ए तो जंता साहे दोर अच्छी से जीवान यापन करने लगती है अपना चुनोतियों चुनोतिया देखते हैं दुनिया के उच्छ आसमानता की स्थिति आटोमेशन और बैस्विक महामारी से उत्पन आर्थिक संकट के गारण रोजग्यार के नुकसान की संभावना ने कई 19 सील अर्थ विवस्थाओं को यूनिवर्सल बेसिक इंकम की अवधार् को नियुनतम इस्तर की आय समर्थन की गारंटी दी जा सकती है कई विसे सकों का मानना है कि सब के लिए विसेक इंकम का वोज कोई बहुत बिकसी दवर्थ व्यवस्था ही उठा सकती है जहां सरकार कर सकल घरेल उत्पाद यानि कि जीडिपी के 40 फीस्थी से भी जाना हो टे सब्सक्राइब की बात करें तो टेक्स और जीडिपी काया है हनुपाद सत्रे फिजदी से भी कम बैठता है हम तो बुनियादी स्वास्थ सुविधाओं और आधार वू धाचे के लावा सुरक्चा आंत्रिक सुरक्चा मुद्रा और बाहरी संबंदों से जोड़ी सम क में सिदानरासी होगी जो ब्यक्ति की बनियादी जरूर्तों को पूरा कर सके इस बात की प्रबल समावन और ही कि लोगों को दें नि 좋아하 रक्म उन्हें आलसी बना सकती हैं बेकाम ना करने के लिए पेरिक हो सकते हैं इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि लोगों को दे गई निसल्क रकम उत्थपादक गतिविदियों स्वास्त और सिक्षा आधी पर खर्च की जाएं यह तमागु सराप ड्रक्स और अनलग जरी बस्तूओं आधी पर भी खर्च की जा सकती है अगर ऐसा हुआ तो इसी उजना का उत्देश सी भी फल्ग हो जाएगा लोगों को निसल्क रकम देने से अर्थव्यस्था में मुद्राइश्च विती की दर में विद्धी हो गई क्योंकि देश में बोगताबादी गतिविदियों को बड़ावा मिलेगा याद रखे मैं भी बेसिक इंकम यूनिवर्सल इंकम का पक्षदर नहीं हूँ यानि कि मैं इसके पक्ष में नहीं हूँ लेकि इमर्जेंसी के टाइम मैं इसके पक्ष में हूँ क्योंकि आप समझ सकते हैं कि अगर आप डेली किसी को 10,000 महिने में 10,000 देदने लगें तो उसे सोचना भी नहीं पड़ेगा ना वो आजसी हो जाएगा उसके मन में सराब, इस तरह की सराब, तमाकू, द्रक्स, अनलग जरीबस तुम में दिमाग लगने लगेगा अभी कम से कम कमान भीता है तो उसे महनत का पता चलता है कि महनत क्या होती है फोर वो बहुत आलसी बन जाएगा ठीक है तो मैं इसके पक्ष में नहीं हूँ लेकि में जम हमारे गरीव अनड़क जिस टाइम, इमर्जन्सी यानि कि कोई आकदा खड़ी वी हो उस टाइम देखे मैं इसके सपोर्ट team में हो, यानि कि इमर्जन्सी बेसिक इंकम के पक्ष में हों लेकिन यूनिवर्सल बेसिक इंकम नह तो hnाव रारक देसित ना विक्सित है कि उठा इसका खर्च उठा सकी तो ये मुश्किल से लागू की जा सकती है क्योंकि 135-40 क्रोर जेंसंग क्या वो इतना देवाना मुश्किल है ठीक है अब बात करते हैं हम लोग यूनिवर्सल बेसिक इंकम की पक्ष में तरक अगर भारत की बात करें तो यहां आपादी का एक बड़ा हिस्सा अभी भी गरीबी रेखा से नीचे जीपने आपन करता है और गरीबों को सबसेटी ये उमसाहिता पिदान करने वाली कई सरकारी योजनाय विभिन समस्याओं से गरस्त हैं वर्कमार में कें सरकार की कुल 950 योजनाय चल रही है इस योजनाओं को चलाने के लिए जीडीपी का करीब पांच भी थीसत खर्च होता है एक योजनाय गरीवों को लाब पहुंचा रही है या नहीं यह चर्चा का बिस है बना हुगा है हुगै हार इंसान को एक डोजगार वपलब्द कराया जाया और यह इंतिन चीजाओं को अगर आप लो अच्छे से नरादोड तो आपको बशन करते हैं तो आपको ऑद्रों की जरूबद नहीं पड़ेगें देने की है और योजनाओं को कम ही चलाने की जरूरत पड़ेगी, अगर आप इन तीन पिलरव को सक्ति साली कर देते हैं, क्योंकि जो आप देखते हैं कि अगर स्वास्त ब्यक्ति रहेगा, पढ़ा लेखा रहेगा, तो वो अपने आप कुछ ना कुछ करने लगेगा, आपको उसे देने की फिरी में देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, समझ सकते हैं आप लोगे, आर्टिक सर्वेक्षन में भी इस बात को सुईकार किया गया, कि इन सभी योजनाओं को यदी बंद कर दिया जाए, तथा इन में खर्ष होने बाले पैसे को UBI की यानि की यूनिवरसल बेसिक इं देक्त रूप से पैसा पहुंचेगा, उनकी स्तिती में सुधार भी होगा, सिस्टम में आनेक खामिया के चलती है, जिन लोगों को वास्तों में सरकारी साहता की आवस्ता होती है, उन्हें छोड दिया जाता है, इसलिए एहतरक दिया जाता है, कि यूनिवरसल बेसिक इंकम सभी नाग्रिकों को बेसिक आए, पिदान कर इन समस्याओं को दूर कर सकती है, निस्कर्ष्टा क्या कहा जा सकता है, इसमें दो राय नहीं है, कि बेसिक इंकम का विचार भारत की जंता के स्वास्त सिख्षा और अन नाग्रिक सुब्ताओं में सुधार के साथ साथ उनके जीवन इस तरको उपर उठाने की दिशा में एक मत्पूर प्रयास होगा लेकिन सब के लिए एक बेसिंग इंकम तब तक संबव नहीं है जब तक कि बरत्मार में सभी योजनाओ के माद्याम से दे जा रही सब श्रटी को खतम ना कर दिया जाए अता सभी भारत बासियों के ए नहीं जानदा प्रभावी और भिलवारिक होगा मैं हमेशाब लोगों से बोलता रहता हूं कि दुनिया हखीत होती हो और एक दुनिया हम लोग जीते हैं तो आगर आप लोग आंसर राइटिंग कर रहें यानि कि कहीं पता रहें या इंटर्वीव में दे रहें तो आप लो तो ना तो उनकी बुराईयां बताने लग जाई है और नहीं उनकी अच्छाईयां बताने लग जाई है पूरी तरह से फिर मालू चला कि आप उनकी अच्छाईयां बूल गए और बुराई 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 जाने लगे तो यहां भी आपको नुकसान हो सकता है और फिर यहां ऐसा मत करिएगा कि आप उनकी अच्छा ही अच्छा ही बुरा बताने लगके उनकी बुराईयां कुछ रही हो बोल दी आपने तो यहां भी आप लो नुकसान पा सकते हैं आपको balance बना के रखना है बरावर बरावर ठीक है उसके बाद आपको बोलना है या पर कहीं लिखने के लिए आ रहा है तो वहां लिखना है नज़िया क्योंकि आप समझ सकते हैं कि अगर अभी मुझे लगता है वगवान सिरी राम होते हैं सच में तो घर में कभी ना बैठती है वो रोड पर होते हैं छिप पर जाय कोई बिधाय को हमारे याँ देखिए पांसो तैंप्यालीस तैंटालीस आपके लोगसावा में सदस हैं यह पूरे अगर रोड पर उतरते हैं अच्छे स सब्सक्र सकते हैं लेकिन और उल्टार्शीदा मत बोलीस अच्छाा व करने में या किसी बारे में गलत लिखना इकम बात हैं ऑप लुग भगवान को मानते हैं तो अब भगवान वह वद्पर बैठे होंगे इगर सोचते होंगे वह तुम आहें हमारे बात हम तो किया सोचते हुगे, कि क्या यही इंसानियत रहेगी है, यही माना होता है, कि यह भूंख से मर रहा है, और एक दूसरा ताने दे रहा है, देखे, अगर सजा मिलती है करमों की, तो इसमें आपको करमों की सजा होओ, पर चाहए हो होullenат, है आफोगों सजा मिलेगी हैँ व्साजा मिलने का यह मतलब नहीं रहता है कि अभी आपको सजा ब hey घाट का मतलब है कि आपके सामने यह समस्यां कhड़ी कर देंगी अपने आप कि आप समझ में नहीं आएगा कि इन से निप्टा कैसे जाए तो आज कर सजा इसी तरह से मिलती है तो चलिए आयर्टी कल था आपका यूनिवर्सल बेसिक इंकम के बारे में आसा करता हूं कि आप सभी इसके बारे में समझ गए हूंगे